हेलो नमस्ते फ्रेंड्स ये मेरे गाना के कप्रों का है आज का कलेक्शन ये में लाई हूं काना के लिए नई ड्रेड कलर की ड्रेस जो आपके साथ शेयर कर रही हूं अभी मैं इसको खोल के दिखाती हूं आपको देखे ये रही है ना क्यों इसमें मोती का वर्क हो रखा है बहुत अच्छा सुन्दर ये भी फैब्रीक में बनी हूई है कि दुलने से खराब नहीं होगी ठीक है इक ड्रेस है में आपको दिखाते हूं आपको दिखाते हूं नहीं है इस पर भी मोती का वर्क हुआ है है ये फैब्रिक भी खराब नहीं होता है कि दुलने से सुन्दर बहुत सुन्दर तरह से मेरी बेटी को भी बहुत पसंद आई है नमबर थार्ड है ये यलो गलर की इसको पिकोक बने हुए है इसका फैप्रिक भी वैसा ही है जैसे बाकी ड्रैस इसका है देखिए ये इसके पिकोक बने हुए है मेरी बेटी को बहुत सुन्दर लग यह इसका फैब्रिक भी दूलने से खराब नहीं होगा ठीक है तो यह तो हो गई ड्रेसेज तीन एक जन्मस्टमाल दिन के लिए एक रात के लिए एक फिर नेक्स डेव सुबह के लिए मैं दो छोटे-छोटे मसन लाई हूं काना जी के साइड में रखने के लिए यह उनकी एक पगड़ी है जो मैं रड ड्रेस पेपर नाओंगी उनको त्यारी लग रही है ना यह रड ड्रेस के दे पगड़ी है काना जीकिए और एक पगड़ी उनकी यह है वह सुन्दर यह इस ड्रेस के लिए है ठीक है और एक छोटी सी मुझे बहुत सुन्दर लगी बहुत प्यूट लगें काना जी इसमें इसलिए मैं यह प्रड़ी यह भी लियाई हूं यह मैं उनकी लिए माला लाई हूं आप ऐसे ही देख लिए इसकी पन्नी हटी नहीं है वैसे मेरे पास गोल्ड की माला भी है काना जी के लिए यह उनके हाथों के हैं कंगन यह कपड़ा लाई हूं मैं इससे कुछ बनाऊंगी मंदिर में बिचाने के लिए टिक ग्रीन कलर का कोल्डन वर्क यह मैं दिया लाई हूं वैसे मेरे पास बड़े जोत है लेकिन इसमें इसमें सुबह से शाम तक के लिए पूजा जोत जला के रखनी हूं झाल